नमस्कार जै हिंद वंदे मातरम सातियों कैसे हो आसा करता हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और आप सब की तैयरी बहुत अच्छी चल रही होगी तो सातियों इंडियन पॉलिट्टी को सुरू करने से पहले हम अखंड बारत यानि सातियों किसी भी देश की अगर हमें अ आखंड बारत यानि सातियों जो बारत है इसको वर्तमान जो सवरूप है बारत का उस वर्तमान सवरूप से पहले जो प्राचीन बारत हमारा था सातियों इसका विश्तार कहां तक था और ये कौन से माद्यूप में सातियों इस ताइप के भी आपके दिमाग में क्यूसन आ रहे होंगे तो वो सारी जानकारी साथियों आज के इस वीडियो में आपकी कलियर होने वाली है तो सबसे पहले देखेंगे साथियों यह है एश्या महाद्यूप ठीक है और इस एश्या महाद्यूप के अंदर अखंड भारत जो कि साथियों आप यहां पर इस मानचित्र में यहां पर देवा रहे होंगे तो इसमें कौन-कौन से देश सामिल थे अखंड भारत में तो यहां पर भात का कमानची तरह आप देख है पाक्यश्थान है अफटान नेपाल है बूटान है बायंगना का है और भी इसमें कौन-कौन से देश अखंड भारत में सामिल थे सातियों उससे समधित आज आपको complete जानकारी मिल जाएगी और इसमें से सातियों यह जो आप अखंड भारत यहां पर देख पार रहे हो इसमें से कौन-कौन से देश कब अलग हुए नमबर एक बात दूसरी सातियों आपको यह समझने के लिए मिलेगा कि अखंड भारत से जो देशों को अलग किया गया अंग्रेजों ने क्यों किया और इसके पिछे क्या चालती यह विश्व के मानचितर में आप अखंड भारत को कुछ इस परकास से देख सकते हो सातियों तो अब मैं आपको यहा मानचितर और विस्व के मानचितर से पहले सातियों मैं आपको क्या देखाया था एश्या का मानचितर ॉर एश्या के मानचितर में यह यह जो अखंड भारत है इसमें यह रहले यह पूरे झेख अखंड भारत का ही हिंसा हुआ करते थे यानि अखंड भारत का ही अबीन अंग थे अब सात्य हो उसके बाद आपके दिमाग में यह क्यूसना आ रहे होंगे कि अकंड भारत में कौन-कौन-शे देशा मिल थे और इनको अलग-अलग या पिर इनका विवाजन कब हुआ कैसे हुआ वो जानकारी पूरी आपको यहां पर मिल जाएगी तो सबसे पहले शाथियों यह जो आपका अखंड भारत है इसमें सबसे पहले आप यहां पर देखी यह विश्व का मान चितर है और यहां पर आपको अखंड भारत है शो किया गया है और बाकी साथियों आप यहां पर भी देख सकते हो सबसे पहला जो आपका सवाल है वो है अखंड भारत हम किसे कहते हैं तो प्राचीन समय का जो भारत एविबाजित भारत है उसी को अखंड भारत के नाम से हम जानते हैं सबसे पहला हमारा point का लेर हो गया कि अक्षंद Bारत कीह इसे कहते हैं कि प्राचीन बारत कल का वह बारत जो कि क्या है एैई विवाजीट व जिसमें विवाजन की जो परकरियबाद में प्राइल हुई वह नहीं और वही अक्षंद Bारत है अब उसके बार में शात्यूंग आगे थोड़ा बढ़ते हैं तो काला नतर में यानि प्राचीन काल में अगर देखा जाए तो भारत है वह बहूत अधिक विष्ट्रीत था अब इसका विष्टार कहां कहां तक था सातियों वो देखते हैं तो सबसे पहले वर्तमान समय का भारत यह उस अखंड भारत में सामिल था उसके साथ ही दोस्तों यहां पर अफगानिस्तान पाकिस्तान तिब्बत बोटान म्यामार बंगडे सिरलंका और यह जितने भी देश आप देख रहे हो सातिय हैं आपको यहां पर मलेशिया है फिलिपिन्स है थाइलेंड है वियतनाम है कमोडिया है इंडोनेशिया लाउंस मालडीव शिंगापूर ब्रुनवी और नेपाल आदी इसी के हिंसा हुआ करते थे ठीक है और उसके बाद सातियों आप यहां पर देखेंगे तो अंग्रेज जाता है अखंड भारत से तो अलग करने के बाद में सातियों आप यहां पर देखेंगे तो कुछ देश यहां पर बच जाते हैं जो कि हम अफगानिस्तान सामिल था पाकिस्तान उसी में सामिल था सातियों पाकिस्तान के बाद में यहां पर आप देखेंगे तीबत है यह अखंड भारत आप यह पर देख पार रहे हो और इस भारत के अंदर से जो देशों को अलग किया अंग्रेजों किया या फिर इसका विवाजन क्यों हुआ यह अखंड भारत क्षण्डित कैसे हुआ साथियों वह जानकरी सबसे पहले आप देखिए अथारा सो सताउं की ए अंग्रेजों ने चाल चली कि हमें किसी भी तरीके से इस बारत के टुकड़े करने ताकि हमें यहाँ पर व्याप्यार करने में किसी भी परकार की इस तरह की क्रांती का सामना ना करना पड़े ठीक है? तो ऐसी इसीज्थीति में सातियों, इन्होंने क्या क्या दिए भारतियगे जो भू-भाग था इसको अखंड-भारत का जो भू-भाग था इसको अलग-अलग देशों में बाण्टने का ने ले लिया? और वैसे डियों सबसे पहले आप देखेंगे तो तो अफगानिस्तान को अलग क्यों किया उसके बारे में भी मैं जानकारी दूँगा अंग्रेजों की फूट डालो और सासन करो की जो निती थी उसी निती के तहित साथ हूं उसने क्या किया भारत के टुक्डे अलग-अलग कर दी यानि अखंड भारत में जो देश में आपको की का सदसे इसी का हिंसा होने के बाद भी सातियों अंग्रेजों ने अठारा सो सताउन की क्रामती से परभावित होकर कदम उठाया कि इस भारत को भाई देरे-देरे कमजोर करना है अलग-अलग करना है अलग-अलग का मतलब है अलग-अलग देशों में इसको बांटना है और ये चोटे-चोटे हिंसों में बाढ़ना चाहते थे और उनका सबसे पहला जो था महत्वपूर्ण कदम वो ये था कि ये भारत है वो पूने कभी भी ऐखंडित ने बन सके यानि जो अखंड भारत है वापिस कभी भी क्या है एक साथ सामिल होकर के ये जो अठारा सो सताउ में सफल भी रही और सफल गया उन्होंने सबसे पहले सास्थ आप इहां पर देखिए कि ये जो आखंड भारत है इस मेंसे उन्होंने में अफ़कंडितान को अलगड किया लेकिन खाथ हो यह जो अखंड भारत है यह प्राचीन काल का जो बारत था हमारा जो विवाजित आपकाशकान वे पस्या सामिल था और उस्के बाद साथा यहां पर ट्भत है आपका निपाल है बृतान है और यह आपका अभाए और बनगला देश और स्यृलंका यह सब हमारा प्यारा देश अकंड भारत जो था उसी के हिंसा थे उसी परिवार के सदे से थे लेकिन अंग्रेजों ने अठारा सो सताउन के किरांती के बाद मैंने आपको बताया था कि इन्हों ने एक साल चली और धिरे धिरे देश को अलग अलग टुकडों में बाट दिया उसके बाद साथियों आप यहां पर देखेंगे तो यहां पर सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं साथियों काला नतर में यानि जो प्राचीन काल में क्या हुआ वा साथियों भारत है वो एक बहुत ही विस्तृत भारत था जिसको हम अखंड भारत कहते हैं इसका विस्ता कहां तक था साथ हूँ सबसे पहले आप देखेंगे तो वर्तमान समय के जो देश है उन में से साथियों भारत तो उसमें सामिल था और इसके साथ साथियों आपका अफगानिस्तान है पाकिस्तान है उसके बाद तिबत भूतान और मैमार यह सब अखंड भारत का ही हिंसा कुपवा करते थे बांगला देश जो की साथियों 1971 में आ देश जो आपको मैंने आपको यहां पर बताए हैं यह सभी अखंड भारत का ही हिंसा हुआ करते थे अगर एक्जाम में पूछ लिया जाए कि निमिल लिकित में से कौन सा देश अकंड भारत का हिंसा नहीं था तो साथियों आपको यह देश पता होने चाहिए तो अंग्रे और अफगानिस्तान को अलग किया साथियों वो जानकारी में देता हूं तो यहां पर विस्व के मान चितर में आपको यहां पर अफगानिस्तान देखने को मिल जाएगा और सबसे पहले साथियों जो अंग्रेजों ने अफगानिस्तान को अलग किया तो विक्तन की जो स्रं अफगहनिस्तान को 1847 में 1800 की करांती उसके बाद में क्या क्या उन्होंने 1806 आते आते क्या कर दिया बारत से एक टुक्रडा आलग कर दिया जिसको हम आज का अफगहनिस्तान कहते हैं और यह अखंड बारत का हिंसा हुआ करता था और यह रेखा खेंची गई थी साथ यह यह य दूरंड लाइन और दूरंड लाइन कब खेंची गई थी सातियों यह खेंची गई थी आपकी 1893 में और अफगानिस्तान को क्या है अखंड भारत से अलग बना दिया गया और यह शीमा निर्दाइट कर दी दूरंड रेकासे कि इस से आगे अफगानिस्तान होगा इधर पाक म्यमार यह कब वह था अलग अब सातियों अगर आप से पूछा जाए कि अखंड भारत से अफगानिस्तान कब अलग हुआ था तब आपको पता चल गया अब नमबर आता है सातियों म्यमार का इसका ही पुराना नाम था ब्रमा ठीक है तो यह सातियों अंग्रेजों ने एक अदिनीमि लाये उस अदिनीमि का नाम था साथियों उनीस तो पेंतीस का भारत सासन अदिनीम और लेकिन अधिनीम आते ही मैं मार अलग नहीं अगे और उसके बादे है तो साथियों ऑनीस अदेनीमि को प्याइ था नीस तो प्यानी है तही बंस के लिए wrapsन Madhyn rug 1932 में जाकर जो भारत से अलग हुआये म्यामार आप यहां पर देख सकते। हो सातियStory यह अलग हो गया था 1936 में ठीक है अब सातिय। आगे चलते हैं और चानकर लेते हैं यहां पर बोटान से समलिए बोटान भी सातियों अखंड भारत का ही अबिन अंग हुआ करता था और ये भुटान है वो भी प्या हुआ गया बारत से बारत में अग्रक्राइब प्रूम तकड़ा है वो भूटान आए इसमें समझोते कर रखे दे भूटान ने उसकी वज़े से ये सब हुआ था अब साती हूं बात आती है स्री लंका की तो यहां पर देखिए आप स्री लंका तो इस श्री लंका को किया भारत से जो अकंड बारत था उससे अलग किया गया अब साती हो सिरलंका और भारत के जो वर्तमान समंध है किस परकार के हैं उसके बारे में भी आपको आगे इंडियन पॉलिटी के तहट हम तोपिक कलियर करवा देंगे अब साथियों आगे बात आती है हमारी तिबत की तो यह जो तिबत आप देख पा रहे हो साथियों और तिबत के पात्मी यहां पर था सिक् चाइना के अंदर जो अलग अलग प्रांथ थे अलग अलग जगें थी वहां पर क्या क्या तीतर बितर कर दिया और इसी वज़े से साथियों तिबत की जो लोग थे उन्हों नहीं नहीं तो सवक्तंतर देश की मांग कर पाए नहीं कुछ और जब इनके साथ में ऐसा हुआ एक परिवार के सदेश्य को किसी को चाइना के किसी प्रांतिम बेज दिया किसी को कहीं बेज दिया ऐसे करके मतलब तितर बितर कर दिया तो सिकिम जो यहां पर था इसको लगा कि जैसा तिबत के साथ हुआ है वैसा ही हमारे साथ हो सकता है तो ऐसी इस तितिति में साथियों सडिकीम ने क्या-क्या भारत की कि ऐसे हाल हमारा ना हो जैसा किसी का हुआ है तिवद्थ का हुआ है तो सीकिम भारत का अबिन अंक कब बना वह मैं आपको आने वाले समयमें या फिर नयक्स्ट Taylor बता दूघा सिकिम तिबत का हुआ है तो शिकिम भारत का अबिन अंकब बना वो मैं आपको आने वाले समय में या फिर नेक्स्ट वीडियो में बता दूँगा शिकिम को भारत में कब मिलाए गया और शिकिम इससे पहले जो था वो सवतंतर देश था या रियास्ती वो पूरी जानकर आपको आग पाकिस्तान की पाकिस्तान का जनम कब हुआ कैसे हुआ और पाकिस्तान सब्द का सबसे पहले परियोग किस ने किया था साथियों वो आपको यहां पर मैं बता देता हूं यह आप देखिए पाकिस्तान और पाकिस्तान सब्द का सबसे पहले परियोग साथियों एक सन 1933 में के पाकستँ का कितना पॉटर एंद्ग आपक करके जरूर बते हैं क्योंकि आप सब को पता है पाकिस्तान कैसा है तो अब साथियों आगे बात आती है तो यह जो पाकिस्तान है इस पाकिस्तान और भारत के मद्दे यह जो रेड़ क्लिप रेखा आप देख पा रहे हो यह कब खिंची गई थी इसके बारे में भी आपको जानकरी मिल जाएगी साथियों साथ करें कि ये बात आती है बांगला देश की तो बांगला देश भी साथ यू क्या है अकھंड買ता ही हिंसा हुआ करता था और ये बांगला देश कब पाकिस्टान के लोग जो थे आर्मी के रूप में आकर बांगला देशी जो लोग थे उन पर जो पूरवी पाकिस्टान था उस पर अप्ल पाकिस्टान के साथ में ऐसी इस्तिती को देखते हुए भारत ने क्या क्या इसके मदद की और 1971 में जो भारत के साथ हुई लड़ाई के फल सवरूफ पूर्वी पाकिस्तान को बांगला देश बनाया या फिर बांगला देश है वो एक सवतंतर देश बना ठीक है यह तो है बांगला देश की क क्रांती से समदित क्योंकि आपको यह चीज भी पता होने चाहिए कि यह जो अखंड बारत जिसको हम कह रहे हैं इस में से देश अलग क्यों हुए थे और इसके पीछे रीजन क्या था तो यहां पर साथियों सबसे पहले आप देखेंगे अठारा सो सताउन की करांती की सुर अंग्रेजी समराजे की नीव हिला दी या फिर अंग्रेजों की नाक में दम कर दिया इसी वज़े से अंग्रेजों ने फूट डालो और सासन करो की निति अपनाई और अखंड भारत को क्या है अलग-अलग टुकडों में बांट दिया जिससे की उनको यह लगने लगा कि ह हम आगे आने वाले समय में अठारा सो सताउन जैसी करांती का सामना हमें नय करना पड़े और हम वह भारत में आराम से अपना क्या कर सकें व्याप्यार कर सकें और भारत एक जो सोने की चीडिया कहलाती थी आज भी है उस समय अंग्रेज लूट रहे थे और आज के कुछ देश बाग जाता है और किसी ऐसे अभी देखे होंगे साथियों आपने देश के अलग-अलग कोणों में कहीं रेट पड़ती है तो वहां पर क्या है करोडों की संख्या में रूम भर भर के ट्रकों के बराव में नोट मिल रहें तो इसका मतलब है इंडिया सोने की चीडिय आप जानकर थी आसा करता हूं साथियों जानकर आपको अच्छी लगी होगी और इसका अगर पीडियाप चाहिए तो आप हमें क्या करें कोमेंट करें और हमारे टेलिग्राउन को जोइन करें अब साथियों थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं यहां पर अंग 23 चाल चल रहे थे और भारत को अलग-अलग विवाजित कर दिया था लेकिन जब देश को उन्होंने लगा कि अब देश को हम ज्यादा सोसन नहीं कर सकते या इसको नहीं चूश सकते तो ऐसी इस्तितम क्या है भारत में 552 जो रियास्तें थी उन रियास्तों को क्या कर दिया यहाँ पर उन्हों इंचाल सलिकी यह तो वह पाकिस्तान में मिल जाएं जो 522 रियास्ते पूरी की पूरी यह फिर वह 500 552 रियास्तें भारत में मिल जाए और आगर आप भारत में भी नहीं मिलना चाहते हो और पाकिस्तान में भी नहीं मिलना चाहते हो तो एसी इस्तिति में आपको आजा दिये कि वह सवतंतर देश बना सकते हैं ठीक है तो यह जो 552 रियास्तें थी साथियों इनको मिला करके क्या बनाना या एक संग बनाना समभो नहीं था क्योंकि फेडरेशन में और यूनियन में कुछ कमियां होती है साथ यूं सरदार पटल को यह जीमेदारी दी गई थी कि वह इसको मिला आगर आप डेखें थे सब्से में तो पन्ट वर्तमान समय में और धांपल दिया जाए तो पाकिस्तान यह पेन से कुछ हधराबाद है आपका आधर ना गडगर और जम्न कस्मेर यह कहा उना जाना यह जाना चाह रहे थे पाकिस्तान में लेकिन फेडरेशन में तो यूएसे को अगर आप देखेंगे तो यहां पर अमेरिका में अलग-अलग राज्यों का अलग सवीदान है और क्या वहां पर अलग-अलग राज्यों ने मिल करके क्या है यूएसे का निर्मान किया तो इसी वज़े से सातियों वहां पर दोरी नागरिकता है लेकिन भारत में ऐसा बिल्कुल नहीं है दोरी नागरिकता थी एक समय जब जैंड के को अलग से धारा 370 के तैट कुछ विशेश प्रावदान मिल रखे थे तो वह आगे आपको मिल जाएगा तो अब सातियों यह जो पाकिस्तान में नाम मिल करके बहरत में मिल जाए और सवतंतर देश बना करके भी आप क्या कर पाएंगे भारत के बीच में रहा करके कौन सा सवतंतर देश बना लेंगे इसे करके इन्हों ने अच्छे से समझाया और माउट बेटन का भी उतना ही मैतुपुनी योगदान रहा और इन्होंने भी क्या है राजाओं को खत लिख सवान था इनको उसी समय क्या हैए वह अपना जो संचार व्यवस्ता उस समय कि थी उस के मादें से लार्ड माॉट बेटन ने क्या किया साथियों उन तक सन्देश विजवा यह और भारत में करा दिया जाता है कि अब 126 दो बां यह टो चव्वाद में मिलेंगे तो आप मिलेंगे किस में तो बोले हम पाकिस्तान में मिल जाएंगे और एक तो हारी शिंग जो थे जम्मु कस्मीर के महाराजा उन्हों ने बोला भाई हम किसी में नहीं मिलेंगे तो किसी में नहीं मिलेंगे तो इस तरह केशे बंद दरवाजा करके आपको अच्छे से थोड़ी आप मिल जाना तो अब साथियों बात आती है तो यहां पर सबसे पहले यूनियन में जो तीन लोगों का महतुपुण भूमिका रही और भूमिका में सबसे पहले हम देखते हैं तो आपके यहां पर बात आती है सरदार वलबाई पटेल की इनको लोहा पूरुष इसलिए कहा जाता साथियों कि इन्हों ने जो 552 रियास्ते थी उनको भारत में मिलाने का जो सबसे महतुपुण योगदान है वो था सरदार वलबाई पटेल का और इनका साथ दिया था साथियों वीपी मेनन साथ जो आप यहां पर देख पार रहे हो और उसके बार में साथियों एक वेक्ट करके यह वर्तमान समय का जो बारत है उसमें सभी को मिलाया और बनाया अब साथियों आगे थोड़ी सी और महतुपुण जान कर लेते हैं जो कि आपके लिए एक्जाम के दिरस्टी से महतुपुण होगी तो यह रह गए आपके कौन सरदार वलबाई पटेल और यह साथियो आपकी इस्टेचू जो कि आप यहां पर देख पा रहे हैं और सबसे पहले जो तीन रियास ने थी उन्होंने क्या किया बोला भाई हम भारत में भी नहीं मिलेंगे तो हम पाकिस्तान में भी नहीं मिलेंगे और हो सकता है उन्होंने सवतंतर देश बनाने की मांग रखी थे उन्होंने बोला कि हम क्या करेंगे हम पाकिस्तान में मिलेंगे अब ये हैदरबाद है यहां पर भारत के बीच में और मिल किसी मराए पाकिस्तान में यह जो निजाम था यह इतना पागल था कि यह आप बताईए कि यहाँ भारत के बीच में बिठा है बोला मिलना किसमे बोला इस में मिलना पाकिस्तान में जाकर आ चलो स्वरदारवल भाई प्ते ने बोला कि थीक है बेटा तेरे को भी समझाएंगे और जुनागर जो था साथियों ये जो जुनागर के राजा थे उन्हों ने भी भी तिक है हम भी किसमे मिलेंगे पाकिस्टान में मिलेंगी और ये जो जम्मुकस्मीर राजा थे हारी सिं इन्हों ने बोला भ्हाई हम नहीं तो सवतंतर देश बनाएंगे और शवतंतर देश बनाने के बारत में मिलाये जो आप देख पा रहे हों ठीक है इस में मिलाने का सुरे इन्ही को जाता है तो यहsst पर हैदरअबाद को किस कारवाई के तहत मिलाये गया था जुनागड में जन्दमत संक्र है और उसके बार में जमु कस्मी में विले पत्त्र के दुआरा मिलाय गया था है भारत के साथ अब 3 व्य गारत के में तो चौन के में और आगे बढ़ते हैं contexts की इन जो तीन रियास्ते थी इन रियास्तों को भारत में विले कराने के लिए मैंतुकों-बोमी का रही सबसे पहले साती हुं यह पर आप है आपका यहां पर आता है बात करते हैं है तो यह जो हैदराबाद इस ने क्या बोला बोला भाई हम तो पाकिस्तान में मिलेंगे तो ऐसी इस्तेति में क्या हुआ सरदार वलबाई पटे लोहाफुरुस ऐसे ही नहीं कहे जाते हैं सात्यों उनका भी पारा थोड़ा गर्म हु भारत के एक दम बीच में है यहां पर आप देखेंगे यह तो इसको हम अलग तो नहीं होने देंगे और नए इसको पाकिस्तान में मिलाने देंगे तो ऐसी इस्तिति में सात्यों सरदार वलबाई पटेल ने हैदराबाद के जो निजाम थे उसको पाकिस्तान में मिलने से त जवानों को बैजा और ओप्रेशन पॉलो सुरू कर दिया और इस ओप्रेशन पॉलो से क्या हुआ साते हूं अच्छे से दुलाई की और दुलाई की वज़े से इसने बोला जो हैदराबाद का निजाम था इसने डायरेक्ट यूएनों में रिपोर्ट की फोन किया बोला पॉलो तो अपन्ımızı नियरु जी थे उनके पास में फिर से कोल आता है उधर से और बोला नहरु जी को कि चाहतां जी क्या कर रहे हो देश में तो आप अपनी शेना का इस्तेमाल देश की लोगों के विरूद कर रहे हो आप तो देश के कि नजाम है वो पाकिस्तान में मिलना चाह रहे हैं इसलिए उनको थोड़ा पाकिस्तान में थोड़ी देर के लिए मिलें हैं तो ऐसी इस्थिति में सात्य जो भी जन संक्या है उस जन संक्या पर शैना का इस्टिमाल नहीं कर सकते इसदों नहें अर्म बाउन unravel था तो ऐसी इस्तिति में साथियों क्या हुआ सरदार वलब बाई पटेल ने एक बहुती महत्वपूर्ण सुझ बुझ का निर्ने लेते हुए शेना को पुलीस की वर्दी पैना करके भेज दिया और बोला कि हम सिर्फ वहां पर पुलीस को बेज रहे हैं और पुलीस के कुट्टे पालने का सोग था और यह तो साथियों आप अगर इस्ट्री में देखेंगे तो इसने कुट्टे की शाधी भी करवाई और शाधी करवाने के बाद में इतना मुर्ख राजा था कि इसने पार्टी बीडी और अपनी रियास्त में जो भी लोग थे उनको पार्ट के पास और स्टूना को जाके बर भाई हम तो आप के साथ रहेंगे उ cambiar कि हमें बाइव यह जुणा करकर मिल रहा तो आप मिला किस्वां तो एसी स्तिती में सात्य यहां पर क्या है यहां पर स्थिति कुछ अलग थी स्थिति अलग ऐसी थी सातियों यहां का जो राजा था और परजा जो थी इसमें क्या है तालमिल नहीं था तो ऐसी स्थिति में क्या है यहां पर जन्मत संग्रे करवाया गया और जन्मत संग्रे की दुआरा सातियों क्या है इसको कि जनता कौन थी छाते हूं जनता थी मुस्लिम तो अब घनता तो क्या चाहरे थी कि हम दो एक मिल जाए की कि पाकिस्तान में लेकिन राजाक को ये डिर ठाख कि जैसी जनत ता या फिर में ये अगर जह वुक समीर का पाकिस्तान मिला देता ítulo तो ये क्या करेंगे। मुस्लिम कंट्री होने के कारण और ये कट्र मुस्लिम होने के कार राजा हारीश हिंग को जैसी विले होगा Jammu कस्मिर का उसके बाद में राजा साप को तो वहां और कहीं और क्वांँ ओर पहुंचा देंगे मतलब कार निस्टान की तेप उधर बोदर मिल जाएंगे और आगे साथ इसी ईसी लगी हरी सिंग को कि मेरे साथ ने वाला है तो हरी शिंग ने क्या किया वोला कि नहीं हम तो तंतर देश बनाएंगे किसी में नहीं मिलना आमें तो ऐसी इस्तिति में साथियों पाकिस्तान से रहा नहीं गया और पाकिस्तान ने सोचा कि जुनागड और हिद्रबाद दोनों हाथ से निकल गए और जम्मु कश्मीर हमारे हाथ से ने निकले इसलिए साथियों पाकिस्तान यहां की जनता को लगे हमें पाकिस्तान में मिलने से ही फाइदा होगा तो एसी इस्तिति में क्या होता है सात्यों हारी सिंग को लगा कि अब हम नहीं बचेंगे तो हारी सिंग भाग के आया काका जी के पास अपने चाचा के पास नहरू जी के पास और बोला काका जी हमें तो पिटाई कर रहे हैं बोला बेटा कौन पिटाई कर रहा है बोला पाकिस्तान ने हमारे यहां पर आंतकवादी भेजे हैं और यह कश्मीर में आई शांती फेला दी और यहां पर जनता को भी परहसान कर रहे हैं और थोड़े देर में अगर आपने हमारी मदद नहीं की साइटा और नए पाकिस्तान में रहेंगे सवतंतर देश बनाएंगे तो बना लो थोड़े देर के लिए तो उसने बोला चाचा जी हाथ जोड़ रहे हैं आप कैसे करके हमें बचा लो बस तो ऐसी इस्तिति में नहरू जी ने किसको बोला सरदार पटेल को बोला भाई देख ले थोड किस सर्थ में मिलेगा तो हरी शिंग तो कुछ समझ में आया नहीं बोला आप कैसे भी करो लेकिन हमें बचा लो तो ऐसी इस्तिति में सरदार वलब भाई पिटेल ने बोला ला वेटे एक पत्र लाए और उस पत्र पर साइन करवा लिए बोलागी यहां पर साइन कर दे कि मै जमो कस्मीर का राजा हरी शिंग अपने राजय का विले भारत में करवाता हूं और यह साथियों 26 अक्टूबर 1946 को विले पत्र पर हंस्ताक्सर हुए और हंस्ताक्सर होने के बाद में अभीन अंग बन गया जमो कस्मीर भारत का लेकिन साथियों कुछ अलग चाल चली आपक साथियों वहां पर एक इस पेसल एक जो आपका दारा 370 जोड़ी गई थी उसके बारे में भी मैं आपको आगे डीटेल में समझाऊंगा और अब साथियों आगे बढ़ते हैं और थोड़ी और जानकर लेते हैं और वह जानकरी है कि इन रियास्तों का विले बारत में जब हु तो भारत में क्या है राज्य बनाएं गए थे ए बी सी और डी चार परकार के राज्यों में सामिल कर दिया कि इसको 552 जियास्तों को अब साथियों आपको पता होना चाहिए कि यह जो 502 जियास्ते थी इन में से एबी सीडी में कौन-कौन से राज्य रखे गए तो सबसे प अंग्रेजों का सासनता वो नो राज्य थे और उन्हीं नो राज्यों को क्या है एक के टेगरी के जो राज्य थे उन में रखा और उसके बाद में साथियों आप देखेंगे यहां पर बी में क्या है यह प्रिंसली जो इस्टेट थे जहां पर साथियों जो देशी रियास् वह थे नो राजे इनको भी क्या है 20 स्रहनी में रखा और किया रखा और किसे रखा शाती हूं एक आप यहां पर देखे एसे सहर जहां पर डायरिक्ट अंग्रेज्जों का कबजा था जैसे करना है तो पूरे बियार के भोगल को बसक्त नहीं करके उन्होंने पतना को पजा लिया और मुंबई उस समय का प्रांत भाट अलग हो गया और आपका महाराश्टर test अलग हो गया नहीं करके opening महाराष्ट्र की जो वीति राजदानी देश किया मंबई उस पर और जो पूर्ने बगेरा जो पर्मुक यंद्र है उन्हीं पर कभजा कर दो तो वह क्या पूरी महाराश्ट्र पर ही कभजा कहलाएगा तो उसी बावन रियास्तों को A B C और D में इस तरीके से रखा गया तो यह सात्यूं एक जानकर थी आपके लिए कि अखंड भारत किस तरीके से तूटा और देश कैसे कैसे अलग हुए इससे कौन सा देश कब अलग हुआ और कौन सी ऐसी रियास्त थी जिस ने भारत में विले करने से म कारवाईयां की गई यह पूरी जानकरी मैंने दिया आपको सात्यूं अब आगले वीडियो में मिलेंगे सात्यूं इससे आगे की जानकरी लेकर के धन्यवाद जैहिंद वंदे मात्रम